असलाम अलेकुम दोस्तों मैं महम्मत वाव मिर्सार तूड़े टापिक वी आर गोंग टो डिसकस इस यूसा टेस्ट एट हैस हैल्ड ओन 12 स्टमबर 2021 इससे पहले मैंने एक वीडियो जो पेस्ट अपान दा स्लेबस दे हैव शोन ओन एची सी वेबसाइट उसकी बेस पे मैंने एक सेंपल इंटर्व्यू भी सेंपल पेपर बनाने की भी कोश्च की थी जिसको आपने बहुत सरा और बहुत सारे पास्ट रिव्यूज भी मिले तो आज के दिन में हम जो टेस्ट जो कंड़क्ट हुआ है उसके जो मेरे पास MCQ आए हैं उस हिसाब से हम जो है वो से फखर है तो without further delaying our video हम start करते हैं तो जो सबसे पहले आज की दिन जो इस वीडियो में मैं discuss करने जाता हूँ quantitative reasoning के बारे में discuss करने जा रहा हूं तो quantitative reasoning में जो questions आई हैं वो इस तरह के थे सबसे पहले question था angle between two parallel lines जो parallel lines होती है वो चुके आप देखते हैं कि एक जो है से same जो direction में चार रही होती है तो उन में जो angle जो आपस में होता है वो zero होता है इसलिए वो आपने आए दूसरे को कभी भी किसी भी point पर कारती भी नहीं है यह मेरे हाल में metric में एक वो होता था अपने theorem प्रूफ करने होते थे तो शायद उसमें भी यह question होता था खीकर जी अब second question है prime factor of 49 इस prime factor क्या होता है कि ऐसे factors जो सिर्फ prime numbers पर हो यानि कि 49 के ऐसे factors बनाने हैं जो सिर्फ prime numbers हो अगर इसमें देखा जाए तो seven into seven जो है प्रवाइज दा same terms and conditions अगर seven into seven into seven करें तो वह वैसे ही बाहर चले जाएगा one into seven into seven पूरा तो करता है पर उसमें एक natural number आ गया है तो इस वजा से वह option भी नहीं होगा तो सी option जो है seven into seven वाला वह जो है वह हमारा काम है ठीक है इसके बाद आ गया है one by four into one by six into one by eight तो क्या करना है कि इसका सबसे पहले हमने least common multiple लेना है ठीक है least common multiple लेंगे तो हम देखना चारे कि इन तीनों में से बला के कौन सा number है जो सारों को requirement पूरी कर रहा है answer ठीक है जी अब वर्थाफ seven in six seventy five अगर हम जो है seven कितनी दफाह उसमें आ रहा है जो है न तो अगर उसको देखें तो अगर उसको करें वर्थ यह होता है कि जैसे के six into hundred करेंगे तो सबसे पहले वो क्या वर्थ बनेगी वो hundred की वर्थ बनेगी six hundred ठीक है फिर उसके बाद seven into ten ten करेंगे तो वो हो जगेगी seven into ten is about 70 तो seven की वर्थ बनी 70 और five की वर्थ बनेगी one ठीक है तो इसमें अगर overall अगर मनलब इसके लावा अगर hundred की भी पूची होती है दूसरों की पूची होते तो उससे भी आप पूरता चाल जाता तो seven की जो वर्थ है इसमें वो 70 है ठीक है number of zeros in square of four hundred ठीक है जी तो four hundred के squares में जो है वो number of zeros जो है अगर four hundred का scale लें तो क्या आएगा में हाँ 16,000 आएगा तो 16,000 में कितने zeros होते हैं one two three four four zeros होते हैं तो four जो है should be the right option ठीक है जी अब आ रहा है six question if four men can do the work in 30 days 24 men will do the same work in how many days ठीक है जीक है जीक है जीक है तो अगर चार बं को तीस दिन में कर सके हैं तो इसका मदलब है कि वो जो है चार बंदे जो है वो एक काम को तीस दिन में कर रहे हैं तो अगर एक बंदा लगेगा तो 30 into four उसको 120 दिन लगाने पड़ेंगे ठीक है अब हमारे पास आ गया कि जो है अगर जो है 24 men will do दबर अब four men और 24 men का अगर difference लगाएं तो six times जो है वो manpower बढ़ गया तो अब दिन six times कम आने चाहिए तो six time अगर दिन काम करने हो तो 30 by six is equal to five तो five जो है वो होना चाहिए मतलब यह नहीं कि चुके आदमियों के तदा six times बढ़ गया तो दिनों के तदा दादा विसलिए काम की six times कम हो जाने चाहिए तो वो six time कम करेंगे तो five answer होगा ठीक है one is a natural number irrational number तो हो नहीं सकता है irrational number के हम उसको integer फार्मिड में तो लिख सकते है ठीक है यह prime number भी नहीं होता है और all of the above नहीं तो natural number would be the answer ठीक है additive inverse of 11 by 7 additive inverse ही होता है कि आप उसको अगर दोनों को plus करें तो जो आप 0 होना चाहिए तो 11 by 7 में इसको जमा करें तो 0 है तो वो minus 11 by 7 है ठीक है इसके बाद आते है diagonal of square by sex each other at which angle ठीक है diagonal क्या होते है by square के अगर करें तो ऐसे और ऐसे ठीक है तो आपस में अगर उनका कहीं से भी आप angle create करेंगे तो वो right angle मतलब जो है 90 के angle पे आपने आपको काट रहे होंगे ठीक है ठीक है त को अगर करेंगे तो माइनस वन होजेगा तो इदर जो है answer होगा माइनस टूए भी ठीक है रही है अब है 125 percent of 20 अच्छा जी परसेंडेज करने का बड़ा यह सान तरीक है जो भी percentage हो उसको जो है by 100 करतें अब 1.2 जो है अगर 125 by 100 करेंगे तो क्या answer रहाना चाहिए 1.25 और 1.25 करें तो multiplied by 20 करेंगे अगर calculator रहा हो था तो 25 है नहीं भी था तो मैं आपको बताता हूं 1 और जो है 25.25 कितना होगे 1 by 4 1 by 4 अगर उसको करें तो जो है कितना आजेगा 5 तो 20 plus 5 करेंगे तो आपको वैसे भी पता चालेगा यह 25 answer है ठीक है जी what is the of 10 numbers which means what is the mean is 9 ठीक है मेरे हाल में इसमें जो है न 10 numbers को मलाके जिसका mean 9 बता है भो बताएं तो mean होता किया कि सारे numbers को आपके add करना होता है और by number of जितने number दी होते हैं उससे divide करना होता है तो अगर हम 9 किसी का mean है तो कितने number को add करें मतलब देखें 9 को अगर 10 दफा जमा करते हैं हम ठीक है तो 9 जमा 9 जमा 9 जमा 9 जमा 9 जमा 9 जमा 9 बटा 10 करते हैं तो फिर वो जो आके जिकर तो 9 बनेगा तो फिर 9 जमा 9 जमा 9 जमा 9 जमा 9 10 दफा करेंगे तो 9 into 10 वैसे भी 90 बनता ठीक है लेकिन अगर हम जमा करके भी देख लेंगे तो 90 होते है जो उसके अगर mansion होते हैं सब्सक्रास क्राइब कियों क्यों से उसमें जोज आना यूज husta ौक्यूबाइड होता है फेसिस तो ज in the कहा है complete the sequence 5, 8, 12, 17, 23, 38 तो अगर हम इसमें pattern बनाने कोश्च करें तो 5 में 3 एड़ करें तो 8 हो गया, 8 में 4 एड़ करें तो 12 हो गया, 12 में 5 एड़ किया, 17 हो गया, 17 में 6 एड़ किया, 23 हो गया, 23 में फिर 7 एड़ करेंगे, 30 हो जएगा, तो 30 शुटी दा right answer, तो इसके लाब question, if 18 8 x plus 4 by 16 minus 4 x is equal to 1, then x is, ठीक है जी, तो क्या होगा कि 8 x plus 4 is equal to, वो 16 minus 4 x उदर चले जाएगा, ठीक है जी, तो क्या रहा गया, 16 minus 4 x उदर चला गया, और 8 x plus 4 हो गया, अगर इदर ले कहेंगे, तो 12 x आजएगा, 12 x और 4 अगर उदर जाएगा, तो 12 x जो है, इदर हो गया, क्योंकि minus था, हाँ, 12 x लेट साइड पर आगया, और 16 और minus 4 is equal to 12, 12 x is equal to 12 की equation बनेगी, तो अगर करें तो x is equal to should be the 1, ठीक है, 1 value होनी से ये ठीक है, अच्छा जी, ये algebra का question था, 1 third of 27, तो 1 third 27 को 3 में, जो है, parts में divide करें, तो क्या होना चाहिए, 1 third, 1 by 3 into 27, तो ये 9 होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, डिग्री of polynomial, डिग्री जो होती है, जो highest degree होती है, वो ही degree of polynomial होती है, तो इस case में, अगर आप highest number देखें, x cube, जो है, वो highest number है, तो 3 should be the degree, ठीक है, अगर इदर x 4 होता तो 4 होता, अगर x 5 होता, तो जो भी highest degree होती है, वो ही उसकी degree, जो highest, जो number उपर mention होता है, वो ही उसकी highest degree होती होती है, ठीक है, how many socks are in 7 pairs, obviously pairs 2 का होता है, 7 into 2 is equal to 14 should be the answer, which of the following is equal to x cube, ठीक है, x cube, तो ये algebra के मैं अज़र है, algebra में क्या होता है, जो नीचे वाली रखम होती है, जो उसको minus करना होता है, मतलब power में, तो x6 minus into x6, जो एक answer है, देखें, x3, बाकी मैं पहले option आपको value, x3 minus 11 करेंगे, तो x minus 8 बन जेगा, अगर x6 minus 12 करेंगे, तो जो है, ये minus 6 आजेगा, तो x4 into, वो करेंगे, minus x करेंगे, तो x cube बन जेगा, ठीक है, तो हमें, बलकि x4 by xb, जो ह है, ये तो a और d दोनों ही इसको है, बनने चाहिए, x6 minus 3 is equal to 3, और x4 into, इसमें a और d असल में, actually में, दोनों बनने चाहिए, लेकिन मुझे लाग रहा है कि, जिसने भी question share कि, हमाइड भी, जो है, option ठीक तरह से नहीं लगा सकता, otherwise question के answer, जो है, a और d दोनों होने चाहिए, mean of first three multiple of six is, ठीक है, mean of, ठीक है जी, तो multiple of six, first three multiple क्या है, six into one, six into two, six into three, तो three multiples होगे, 6 कम 6, 6 तो नहीं, 12, 6 ती, 18, अगर इनको जमा करें, तो 6 जमा 12, जमा 18 बटा 3, यानि 3 रक में है, तो 18 और plus 18 बटा 3 होगे, 36 बटा 3, is equal to 12, 12 should be the ryan transit, ठीक है, तो जमा जाए, median, median क्या होता है, कि आपने उसको साट करना होता है, और उसमें से दर्म्यान वाला number चूज करना होता है, चुक्कि यह 5 number है, तो क्या करना होता है, 7, 4, 8, 9, 10, अगर अब इसको साट करेंगे, तो 47, 8, 9, 10, तो 8 दर्म्यान में आ रहा है, it should be the median number, ठीक है 500 एड़ कर दें, तो 5500 शुट भी दा अंसर, ठीक है जिए, अब AB plus CA, AB plus CA, BC plus CA is equal to, if A is equal to 2, ठीक है, A is equal to 2 हो गया, तो 2 into, क्या हो गया, minus 3, minus 6 हो गया, सबसे पहले AB का कर, माल्टिपिटेशिंगे, प्लस BC, BC का हो गया, B और C, minus 12, ठीक है जी, पहले का भी आया, minus 6, फिर minus 12, और plus C into A, तो हो गया, ये भी हो गया, minus 8, A और B हो गया, minus 6, B और C हो गया, minus 12, 12, और C into A हो गया, minus 8, minus 12, minus 8, minus 12, A into, minus A is equal to 2, T is equal to 3, मैं भी इदर सॉल भी कर लेता हूं, A, A2, B into minus 3, ठीक है, minus 6 हो गया, प्लस, ये हो गया, B, minus 3 into minus 4, ये हो गया, minus 12, प्लस, ये हो गया, C, C हो गया, minus 4 into A, 2, अच्छा जी, तो ये हो गया, इसको, minus 6, minus 6, जम्मा, minus 12, ये हो गया, minus 18, और minus 8, minus 6, और minus, चुके है, ये minus 12 है, तो हो गया, minus 18, और minus 8, minus 26, आंसर, शुट भी दा आंसर, इसका answer होना चाहिए, ठीक है, अब आ गया, 4X plus 0.4 is equal to 5.5, तो अगर उदर जाएगा, तो ये 5.2 minus 0.4 हो जाएगा, तो क्या हो गया, 4.8 हो गया, 4X into 4 is equal to 4.8, तो अगर इसको उदर लेके जाएगे, तो 1.2 शुट भी दा आंसर, 1 is converted into decimal, इस decimal क्या होता है, आपने by 100 करना होता है, अगर by 100 करेंगे, तो 0.01 शुट भी दा आंसर, तो इसी दरा की, इसी के साथ आपका quantitative reasoning जो है, वो complete होता है, तो अगर इसके अलावा मुझे पता है, क्यूंकि 35 MCQs मुझे जाएगा है quantitative के आने थे और 35 के आने थे, तो जो बाकी है, वो अगर आप कमेंट में पासन कर देजेंगे, तो बहुत मेरबनी होगी, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे चैनल को subscribe करने, ताकि आपको further वीडियोस मिलती रहे हमारे साथ जुड़े रहने के और बार बार इस चैनल पराने के लिए मुहम्मद उखामिर साथ करता है, दिल से श्क्त गुजार, अल्हाफिस, पाक्स्तान, जिन्दाबाद